Hello friends, किसी व्यक्ति को हार्ट अटैक आ जाए और आप बगल में खड़े हों लेकिन आप देखने के अलावा कुछ न कर पा रहे हों तो सोचिए आपके साथ क्या बीत रही होगी। लेकिन दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि हार्ट अटैक आने वाले व्यक्ति को अगर समय से cpr दे दिया जाए तो वो व्यक्ति जिंदा हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, उस व्यक्ति को दोबारा जन्म मिल सकता है। लेकिन दोस्तों, इस चीज़ को जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिर cpr kaise diya jata hai। इसलिए दोस्तों, इस वीडियो को आप लास्ट तक देखें, क्योंकि इस वीडियो में आप किसी व्यक्ति की जान बचा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों हार्ट अटैक एक ऐसी बीमारी है जो कि मौका नहीं देती है हॉस्पिटल तक पहुंचने के लिए। जब तक आप हॉस्पिटल में जाते हैं तो रास्ते में ही मरीज ख़त्म हो जाता है। इसलिए दोस्तों, समय से पहले अगर उसको cpr दे दिया जाए तो उस व्यक्ति की धड़कन फिर से चलने लगती है। दोस्तों, सबसे पहले ये जान लें कि आखिर हार्ट अटैक क्यों आता है। दोस्तों, हार्ट अटैक आने के बहुत से रीज़न हैं। रीज़न चाहे जो कुछ भी हो, लेकिन मेन कारण यही होता है कि आपका जो हृदय होता है उसमें ब्लड की सप्लाई रुक जाती है। जी हाँ दोस्तों, नसों में ब्लॉकेज हो जाता है जिससे कि ब्लड नहीं जा पाता है, और जब ब्लड नहीं जा पाता है तो ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है। दोस्तों, ऑक्सीजन न मिलने की वजह से हमारे फेफड़ों को भी ऑक्सीजन नहीं मिलता है, जिससे हमारी सांस गति रुक जाती है और हमें हार्ट अटैक आ जाता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बताएंगे कि cpr किस प्रकार दिया जाता है, क्योंकि दोस्तों इस जानकारी से आप किसी व्यक्ति की जान बचा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं इस वीडियो को लाइक या सब्सक्राइब करने के लिए नहीं कहूँगा, सिर्फ इस वीडियो को आप पूरा देख लीजिए ताकि ये जानकारी आपको भी मिल जाए। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि cpr kaise diya jata hai। दोस्तों, cpr देने से पहले उस व्यक्ति को पहले एक सरफेस पे लिटा दीजिए, सीधा सरफेस हो, मतलब बिल्कुल बराबर उसको लिटा दीजिए। लिटाने के बाद दोस्तों उसके फेफड़े के जो बीचों बीच जो भाग होता है, हल्का सा वहाँ पे गड्ढा होता है। दोस्तों, उस गड्ढे को आपको सबसे पहले ये जो बायां हाथ है, बाएं हाथ को पहले आपको रखना है, बाएं हाथ की हथेली को रखना है। रखने के बाद दोस्तों दूसरे हाथ को बिल्कुल दोनों हाथ को ऐसे बांध लेना है। बांधने के बाद दोस्तों उसको कम से कम 30 से 40 बार ऐसे पंप करना है। 30 से 40 बार आपको पंप करना है। उसके बाद आप उसके नाक को बंद करके मुंह से आपको हवा देना है। फिर दोबारा आपको वही काम करना है, 30 से 40 बार पंप देना है, फिर पुनः उसके मुंह में आपको हवा देना है। दोस्तों, ऐसे बार बार करने से उस व्यक्ति की धड़कन में जो ब्लॉकेज है वो खुल जाता है और ब्लड की सप्लाई होने लगती है, जिससे कि दोस्तों उस व्यक्ति की जान बच जाती है। तो दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, आजकल इस वैज्ञानिक युग में हर व्यक्ति को जागरूक होना चाहिए ताकि आप किसी भी व्यक्ति की जान बचा सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। नमस्कार।